उसको मिनिमाइज कर दीजिए ये वाले से ये वाले से ये वाले से हाँ।
हाँ हेलो स्टूडेंट, हमारी पिछली क्लास में नेट की प्रॉब्लम के चलते हमें वहाँ डिस्कनेक्ट करना पड़ गया था। तो अगेन हम उसी कंटिन्यूएशन में अपना इंटरेस्ट टॉपिक डिस्कस करना चाह रहे हैं कि उसमें आपने देखा था कि हम रिपोर्ट्स और फॉर्म्स के बारे में सीख रहे थे। तो रिपोर्ट्स को और फॉर्म को क्रिएट करने के और भी तरीके होते हैं कि हम रिपोर्ट विजार्ड के थ्रू जाएँ, जहाँ आपने पहले टेबल क्रिएट कर रखी थी, फिर हमने रिपोर्ट विजार्ड पे क्लिक किया था और जितनी एंट्रीज हमारे फील्ड की कॉलम की थी उनसे हमने एंट्री दे दी थी। फिर हम नेक्स्ट करते जाएँगे, next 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 और फिर फिनिश पे। फिनिश करते ही देखिए आपकी इस तरीके की रिपोर्ट तैयार हो गई। तो अब आप सभी स्टूडेंट को ये यहाँ से चीज़ें क्लियर हैं, फॉर्म्स और रिपोर्ट को क्रिएट करना, टेबल सबसे पहले बनानी है और इसी सीक्वेंस में अब आपको अपनी जो फाइल बनेगी उसमें इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फॉर्म का स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो आपने बनाया है, टेबल का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये सारे आपके उस प्रोग्राम के आउटपुट की तरह वर्क करेंगे। तो आई होप अब सभी चीज़ें आपको एम एस एक्सेस पर मैंने प्रैक्टिकली आपको समझा दिया है, थ्योरेटिकली भी समझा दिया है। तो आई सपोज कि अब सब बच्चे इसको कंप्लीट कर लेंगे। ओके बेटा, now come to the last program of our assign practical and accordingly theory में भी हमारा ये लास्ट टॉपिक है। तो आपका जो एक्सपेक्टेड टाइम था 10-12 अप्रैल तक मैंने दिया था, आप 14 अप्रैल तक में पूरी अपनी फाइल सभी स्टूडेंट कंप्लीट करेंगे। लास्ट एक्सपेरिमेंट का भी एक बार रिव्यू देख लेते हैं, जो कि हमारा बहुत ईजी है, आप लोग उसे most of the time access करते ही करते हैं। वो है आपका surfing websites using search engines. तो सर्च इंजन्स क्या होते हैं, वेबसाइट सर्फिंग क्या है, ये एक क्वेश्चन बहुत ही कॉमन है और मेरे ख्याल से इसमें ज़्यादा कुछ बताने के लिए है भी नहीं, क्योंकि आप सब लोग ऑलरेडी इन चीज़ों से फैमिलियर हैं। फिर भी एनीवे हम एक ब्रीफिंग कर लेते हैं। देखिए आपके सर्च इंजन मेनली यूज होते हैं कि मोस्ट पॉपुलर इंक्लूड कौन कौन से सर्च इंजन है, गूगल है, याहू है, बिंग है। इनका मेन पर्पस क्या होता है? इनका मेन पर्पस ये होता है कि आप वेब ब्राउज़र पे कोई भी कीवर्ड टाइप करेंगे तो वो उससे चीज़ें जो रिलेट कर रही हैं उन आइटम्स को सर्च कर देगा। जैसे आप एंटर की प्रेस करेंगे, एंटर की प्रेस करने के बाद ही उस पर्टिकुलर कीवर्ड से संबंधित जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी वो सर्च करने लग जाएगा। तो आपके मन में क्वेश्चन आ रहा हो कि ये किस तरह से सर्च करता है, कितने तरीके के सर्च इंजन होते हैं, ये these are the general questions. So one by one we will discuss what are search engine. Search engine एक web search engine is known as एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है that is design to search information on world wide web. इसमें कीवर्ड यूज़ किए जाते हैं और इन कीवर्ड्स की हेल्प से वो इन्फॉर्मेशन वेब पे सर्च हो जाती है। कौन कौन से एग्जाम्पल आपके इंपॉर्टेंट सर्च इंजन है? गूगल है, याहू है, अल्टाविस्टा है, ओएल है, जीव्स है, आस्क जीवीज है, एक्साइट है, एमएसएन है।
ये सारे आपके सर्च इंजन हैं। इनकी इंपॉर्टेंस क्या है? इनकी मेन इंपॉर्टेंस ये है कि ये आपके जो भी इंफॉर्मेशन है फिल्टर्ड इंफॉर्मेशन को आपकी नीड के अकॉर्डिंग दे देते हैं और जिसके लिए आपको इजीली एक्सेस हो जाती है। जनरली ये तीन चार टाइप के होते हैं क्रॉलर बेस्ड डायरेक्शंस हाइब्रिड और मेटा आपको इतनी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बस ये कि जस्ट एक आइडिया होनी चाहिए कि क्रॉलर बेस्ड होते क्या हैं। क्रॉलर का मतलब जो भी आपने कीवर्ड डाला है, उसके रिस्पेक्टिव वो जैसे क्रॉल करता है कि धीमे धीमे आगे बढ़ता है, उसी तरीके से इन्फॉर्मेशन को डिग करने के लिए ऐसे वेब पेजेस वेब पेजेस उस पर्टिकुलर कीवर्ड को लेते हुए इन्फॉर्मेशन को डिग करते जाते हैं फर्दर वेब पेजेस पर। इंपॉर्टेंट इसके गूगल और याहू क्रॉलर सर्च इंजन के एग्ज़ाम्पल हैं। इसी तरह से आपका गूगल और याहू के बारे में डिटेल है कि ये उन्होंने किसने डेविड फिलो ने बनाया था और ये सारी चीज़ें। डायरेक्टरीज के थ्रू भी आप सर्च कर सकते हैं, जिसमें आपको मेनली क्या करते हैं कि जब आपको जनरली ऐसे टॉपिक सर्च करने हों जिनकी कोई लिस्टिंग हो रखी हुई है या डायरेक्टरी बेस्ड हो, जैसे कि आप देखते हैं, वहाँ पे आपके ये इंपॉर्टेंट वर्क करते हैं। हाइब्रिड सर्च इंजन में Yahoo dot com Google dot com है। ये वो मेन सर्च इंजन होते हैं जिसमें क्रॉलर बेस्ड भी होता है और डायरेक्टरी सर्च भी रहती है। तो दोनों का ही मिक्सचर अगर देखें तो नाम से ही क्लियर है हाइब्रिड सर्च इंजन। मेटा क्या होते हैं? ये आपके मेटा क्रॉलर या डॉग पाइल के नाम से आते हैं इनके इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर। ये आपके मेनली क्या करते हैं कि जो search results return from all the search engines can be integrated, duplicates can be eliminated and additional features such as clustering by subjects within the search result can be implemented in meta search engine. यानी मान लीजिए जो इन्फॉर्मेशन अलग अलग पेजों से कई सारी आ रही है तो रिपीटेड इन्फॉर्मेशन ना हो उसको एलिमिनेट कर देते हैं और सिंगल इन्फॉर्मेशन को रखते हैं, उसके अलावा भी और जो एडिशनल फीचर्स हैं वो सारी चीज़ें ग्रुपिंग करके डालते हैं। तो ये आपके इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है इसमें मेटा सर्च इंजन की डॉग पाइल मेटा क्लॉर। अब इंपॉर्टेंट थिंग ये आती है कि किस तरह से हम सर्च इंजन को यूज़ करते हैं। आपने जनरली देखा होगा कई बार हम कीवर्ड के संग प्लस लिख देते हैं या माइनस लिख लेते हैं या कोई कीवर्ड जो लिखते हैं उसे हम डबल कोट्स में दे देते हैं या और। तो यही इंपॉर्टेंट आप सबको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है बच्चों कि जैसे प्लस का मीनिंग क्या है कि प्लस बिफोर किसी भी वर्ड के पहले अगर हम प्लस लगा देंगे तो वो आपके उस डॉक्यूमेंट वो उस डॉक्यूमेंट के संग संग उस जो भी प्लस में लगा होगा उस डॉक्यूमेंट को जिस वर्ड के पहले प्लस लगा है उस डॉक्यूमेंट को डेफिनेटली सर्च करेगा। माइनस का मतलब क्या है, अगर किसी वर्ड के पहले माइनस लग गया तो वो उस सर्चिंग में उस वर्ड को जिसके पहले माइनस लगा है उसको एक्सक्लूड कर देगा। अभी मैं एक एग्जांपल के थ्रू भी समझाऊँगी। डबल कोट्स का मतलब क्या है, अगर डबल कोट्स में कोई आपने कीवर्ड लिखा है तो उसका ये मतलब है कि जो वो सर्च करेगा वो उसको एज अ फ्रेज यानी उस पर्टिकुलर पूरे वर्ड को डबल कोट्स वाले के रेफरेंस लेकर ही सर्च करेगा। और और का मतलब है कि अगर आपने दो वर्ड्स के बीच में और लगा दिया है तो वो उन दोनों से जो भी आइटम हो उनको सेपरेटली सर्च करेगा। और का मतलब आइदर एक, तो वो दोनों आइटम्स को अलग अलग मानकर ही सर्च करेगा, किसी भी एक आइटम को सेपरेटली सर्च करेगा। अब जैसे एग्जाम्पल ले लीजिए, प्लस ब्लैक प्लस ब्लू, तो बता सकते हैं, ऑब्वियस सी बात है, ब्लैक के पहले भी प्लस लगा है, ब्लू के पहले भी प्लस लगा है। इसका मतलब क्या हुआ, जो आपकी सर्च आएगी उसमें आपके डॉक्यूमेंट जिनमें ब्लैक और ब्लू दोनों ही हो वो दोनों आएँगे, which contain the word black and the word blue, यानी दोनों डॉक्यूमेंट जरूर होने चाहिए, दोनों नेम ऐसे वर्ड्स को सर्च करेगा। ब्लैक माइनस ब्लू, इसमें अंडरस्टूड है, ब्लैक तो आएगा लेकिन ब्लू नहीं आएगा। These documents will return which contain the word black but not the word blue. अब डबल कोट्स के अंदर ब्लैक ब्लू, इसका मतलब those document will be return which include the phrase word black blue, दोनों साथ साथ जिसमें ब्लैक ब्लू आ रहे हों। और ब्लैक और blue, those documents will be return which contain the term black और द टर्म ब्लू, या तो उनके अंदर ब्लैक होगा या ब्लू होगा। तो आई थिंक ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसको ध्यान रखिएगा अच्छे से। और हमारा अब पूरा सिलेबस ओवर हो रहा है बच्चों। तो हमारे अगर पूरे एक्सपेरिमेंट की लिस्ट देखें तो हमारा आज के इस लेक्चर के बाद कोर्स ओवर हो गया है, थियोरेटिकली भी और प्रैक्टिकली भी। इसके अलावा फिर भी आपको कोई डाउट आता है अपने एक्सपेरिमेंट से मैच कर सकते हैं। Practice on utility commands in DOS हो गया, एम एस वर्ड पे काम, डेटाबेस की editing, table creation, forms and reports पे, एम एस एक्सेल पे, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पे, ईमेल आईडी क्रिएशन पे और surfing website using search engine. तो अब आप आई सपोज कि आप सभी बच्चे अपनी फ़ाइल को 14 अप्रैल तक पूरा कंप्लीट अपनी फ़ाइल कर लीजिए। अगर किसी बच्चे को पेपर्स की दिक्कत आ रही है कि ए फोर शीट्स वगैरह नहीं मिल रही हैं तो उसके लिए पहले से रखी हुई हो तो यूज़ कर लीजिए। अदरवाइज़ अपना डेटा रफ में या एक नोटबुक में तैयार रखिए। जैसे ही आपका जो भी आपको चांस मिलता है या किसी तरह से जो भी ओपनिंग होती है तो अपनी पर्टिकुलर शीट्स ला के फाइल को कंप्लीट करिएगा। इसके अलावा थियोरेटिकली में भी हम देखें तो हमारा पूरा सिलेबस जो गिवन है बीटी की साइड से उससे मैच हो चुका है। तो अब सभी बच्चे खूब मेहनत से करें, कोई डाउट आएगा feel free to contact me. आप किसी से भी कोई कांटेक्ट करना चाहें व्हाट्सएप के माध्यम से, क्लासरूम के माध्यम से, अपना जैसे भी हो क्वेरी मेरे को दे सकते हैं, मैं उसको बता दूँगी। और सभी बच्चे अपने असाइनमेंट का रिकॉर्ड, फाइल का रिकॉर्ड, मैं 14 के बाद असाइनमेंट और फाइल का रिकॉर्ड एक्सेस करूँगी, ठीक है, और असाइनमेंट्स का। ओके बेटा, thank you, all the best.